Brought to you by HOWZAT. First game free. Download the app now.
दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका HOWZAT BEAT THE LEGENDS के लिए मैं आपके सामने हाजिर हूं। क्या टीम होनी चाहिए आज आपकी bangladesh और pakistan के T20, जो कि सेकंड T20 खेला जाएगा शेरे बांग्ला स्टेडियम में आज, क्या टीम होनी चाहिए मैं आपके लिए आ चुकी हूं बताने के लिए। पहला मैच तो pakistan ने 4 विकेट से जीत लिया है, लेकिन bangladesh के पास एक मौका है सीरीज को लेवल करने का। पिच काफ़ी स्लो रहने वाली है और इसी कारण आप बड़ा स्कोर खड़ा नहीं देख, देख पाएंगे किसी भी टीम के लिए, कोई भी टीम नहीं कर पाएगी एक बड़ा स्कोर खड़ा यहाँ पर। और देखा हमने किस तरह से हसन अली ने पहले मैच में जलवा बिखेरा था और विकेट लेकर मैन ऑफ द मैच बने थे। तो क्या होनी चाहिए आज आपकी टीम सेकंड T20 के लिए? मेरी टीम में मैं अपने बाबर आजम और रिजवान को रखूंगी। हाँ, हालांकि उन्होंने कुछ नहीं किया था पहले मैच में और मिडिल ऑर्डर जो है pakistan की, उन्होंने दिखाया कि आप सिर्फ बाबर आजम और रिजवान पे ही डिपेंडेंट नहीं रह सकते हैं, पूरा ऑल राउंड टीम एफर्ट था उनका। तो लेकिन मेरी टीम में बाबर आजम और रिजवान बिल्कुल एक परमानेंट हिस्सा रहेंगे। रिजवान बतौर विकेट कीपर रहेंगे, बाबर आजम बतौर कप्तान रहेंगे। शादाब खान, जी हाँ शादाब खान जिन्होंने अच्छा खेला था, उन, वो मेरी टीम का हिस्सा रहेंगे। मैन ऑफ द मैच रहे हसन अली, जिनका वर्ल्ड कप अच्छा नहीं गया था, उसके बारे में उन्होंने मैच के बाद man of the match trophy लेते हुए भी बात की थी कि मैंने वर्ल्ड कप के बाद अपनी गलतियों पे वर्क किया, वो भी मेरी टीम का हिस्सा रहेंगे। फ़खर ज़मान, जी हाँ फ़खर ज़मान भी मेरी टीम का हिस्सा है। मोहम्मद वसीम जिन्होंने हसन अली के साथ मिलकर विकेटें चटकाई थी, वो भी मेरी टीम का हिस्सा है। तो बॉलिंग की जो कमान है हसन अली और मोहम्मद वसीम संभालेंगे। इसके अलावा तस्कीन अहमद, जी हाँ जिन्होंने बाबर आजम और फ़खर ज़मान का विकेट लिया था पहले T20 में, उनको मैं अपनी टीम में ज़रूर रखूंगी। मेहदी हसन रहेंगे। महमूदुल्लाह, जी हाँ महमूदुल्लाह ने पहले T20 में कुछ भी नहीं किया था, लेकिन मैं अब आपको बार बार बताती आई हूँ महमूदुल्लाह कप्तान है, टीम को लीड करते हैं और होम में घर पे खेला जा रहा है ये मैच, तो मुझे लगता है कि बतौर कप्तान वो शायद आज का मैच अच्छा खेल पाएंगे। मुस्तफिजुर रहमान रहेंगे और अफीफ हसन हुसैन रहेंगे मेरी टीम का हिस्सा। तो ये मेरी प्लेइंग 11 थी। उम्मीद करती हूँ मेरी प्लेइंग 11 आपको इंस्पायर करेगी आपकी टीम बनाने के लिए और ढेर सारे प्राइजेज जीतने के लिए और लेजेंड्स को हराने के लिए। तो ये टीम थी मेरी। मैं आपको एक बार फिर बता देती हूँ मेरी टीम में कौन कौन रहेंगे। बाबर आजम, शादाब खान, हसन अली, मोहम्मद रिजवान, फ़खर ज़मान, मोहम्मद वसीम, तस्कीन अहमद, मेहदी हसन, महमूदुल्लाह, मुस्तफिजुर रहमान और अफीफ हुसैन। मेरी टीम के कप्तान रहेंगे बाबर आजम, विकेट कीपर रहेंगे मोहम्मद रिजवान। हाँ, मैंने आपको वाइस कैप्टन नहीं बताया, मैं अपने टीम का वाइस कप्तान जो है मुस्तफिजुर रहमान को बनाऊंगी। तो देखते हैं दोस्तों आज जो मैंने टीम बनाई है आपकी कितनी मदद करती है। तो ये आज सेकंड T20 खेला जाएगा शेर नेशनल बांग्ला स्टेडियम में, शेर बांग्ला नेशनल स्टेडियम में, और देखते हैं कि क्या bangladesh टू pakistan को 2-0 की लीड लेने से रोक पाएगा और लेवल कर पाएगा ये सीरीज।